हेलो गाइस, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ कराची बॉम्बे हलवा। इतनी इजी स्टेप से बताऊंगी कि कोई बच्चा भी बना सकता है। इस हलवे को बनाने के लिए ना तो मावे की आवश्यकता होगी, ना दूध की, ना बेसन की और ना ही सूजी की। तो चलिए sohan halwa बनाने के लिए इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। इसके लिए एक कटोरी अरारोट, जिसे कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं, दो कटोरी चीनी, थोड़े खरबूजे के बीज, चिरौंजी, थोड़े काजू, छः सात इलायची, आठ दस बादाम, एक नींबू, पाँच बड़े चम्मच घी। एक जग में हमने पानी लिया है, इसमें से तीन कटोरी पानी इस्तेमाल करेंगे और ऑरेंज कलर के फूड कलर का इस्तेमाल करेंगे। हमने एक बाउल ले लिया है। अब इसमें जो एक कटोरी कॉर्न स्टार्च लिया था उसे इसमें डाल लेंगे। अब इसमें एक कटोरी पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्स ना रह जाए। देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें एक कटोरी पानी और मिक्स कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिला देंगे। तो देखिए हमने इसे भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारा घोल अच्छे से तैयार हो गया है। तो हम अब इसे साइड में रख देते हैं और गैस पे कढ़ाई चढ़ा देते हैं। तो देखिए हमने कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया है और जो दो कटोरी चीनी ली थी वो हम इस कढ़ाई में डाल देंगे। तो देखिए हमने दोनों कटोरी चीनी डाल दी है। अब हम इसमें एक कटोरी पानी डालेंगे। चीनी घुलने तक इसे चलाते रहेंगे। हमें चीनी की कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी अच्छे से घुल जाए और एक उबाल आ जाए। तो देखिए हमारी चीनी अच्छे से घुल गई है।
तो अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे। देखिए, हमने नींबू का रस डाल दिया है। नींबू डालने से चीनी भी साफ़ हो जाएगी और इसमें क्रिस्टल भी नहीं बनेंगे। तो देखिए, हमारी चीनी साफ़ हो गई है। तो अब हम इसमें जो हमने घोल बनाकर रखा था उसे मिक्स कर देंगे। घोल को हम लगातार चलाते हुए मिक्स करेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएंगे। इसे लगातार चलाते ही रहें। ये देखिए, हमारा घोल अब धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। इसे लगातार चलाते रहें, बिल्कुल हाथ ना रोकें, ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। देखिए, हमारा घोल गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें जो हमने पाँच चम्मच घी लिया था उसे एक एक चम्मच करके मिक्स करते रहेंगे। अब हम इसमें पहली चम्मच घी डालेंगे। जब तक ये घी इसमें मिक्स ना हो जाए तब तक हम इसमें दूसरी चम्मच घी नहीं डालेंगे। तो देखिए, हमारा पूरा घी मिक्स हो गया है। घी मिक्स होने से हमारा मिश्रण कढ़ाई छोड़ने लगा है और थोड़ा पारदर्शी भी हो गया है। तो अब हम इसमें दूसरी चम्मच घी भी डाल देंगे और इसे भी उसी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए, हमारे दूसरी चम्मच भी घी मिक्स हो गया है। दूसरी चम्मच घी मिक्स होने से देखिए हमारा मिश्रण कितना पारदर्शी हो गया है। तो अब हम इसमें तीसरी चम्मच घी भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसी तरह से हम बाकी बचा हुआ घी भी डालकर मिक्स कर देंगे। हमारा पाँचों चम्मच घी इसमें मिक्स हो गया है। घी मिक्स होने से हमारा मिश्रण पारदर्शी हो गया है और कढ़ाई छोड़ने लगा है। अब हम इसमें एक चुटकी कलर डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा कलर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें कटे हुए मेवे और इलायची डाल देंगे। तो देखिए, हमने इसमें कटे हुए मेवे और कुटी इलायची डाल दी है। हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमारे मेवे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसे हम थोड़ी देर और पकाएंगे। इस समय एक थाली या प्लेट में घी लगाकर रख लेंगे। ये देखिए, ये जमने के फॉर्म में आ गया है। हमने घी लगा के एक थाली ले ली है। ये सारा मिश्रण हम थाली में पलट लेंगे और करछी की सहायता से थाली में अच्छे से फैला देंगे। हमने मिश्रण को थाली में अच्छे से फैला दिया है। अब हम ऊपर से कटे बादाम इसमें डाल देंगे। और करछी से दबा देंगे। अब हम इसे दो घंटे के लिए सेट होने रख देंगे। देखिए, दो घंटे हो गए हैं, हमारा कराची हलवा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो देखिए, हमने पीस अच्छे से कट कर लिए हैं। मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे पीस बने हैं, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो चलिए इन पीसेस को एक प्लेट में लगा लेते हैं। त्योहार पे जब भी मिक्स मिठाई का डिब्बा आता है, डिब्बा खोलते ही बच्चे सबसे पहले कराची सोहन हलवे का पीस उठाते हैं, क्योंकि इसका कलर और इसका स्वाद बच्चों को आकर्षित करता है। तो आप भी अपने बच्चों को खुश करने के लिए सोहन बॉम्बे कराची हलवे को आप अपने घर पे बनाएं और अपने बच्चों के चेहरे पे मुस्कान लाएं।
तो देखिए बनकर रेडी है हमारा सोहन कराची हलवा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।